पर, जिस पर हम आपको बताते हैं प्रचंड वशीकरण के तरीके। जी हाँ, किस तरह आप एक प्रचंड वशीकरण करके किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं, किसी को अपना बना सकते हैं। ऐसा कैसे होगा, हम आपको बताते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। मैं आपको आज एक ऐसा तरीका बताने वाली हूँ जिससे आप किसी भी स्त्री को, किसी भी लड़की को अपने वश में कर सकते हैं। करना क्या है ये बताने से पहले मैं आप सबको बताती हूँ कि आपको सामग्री क्या चाहिए। ऐसी कौन सी सामग्री है जिसकी आवश्यकता पड़ने वाली है। यह जो आप करने वाले हैं इसके लिए एक मंत्र है और कुछ सामग्री है जो आपको घर में ही मिल जाएगी, बाहर जाने की आवश्यकता नहीं है। मैं आपको बताती हूँ कि सामग्री क्या है। हमें चाहिए चंद चावल के दाने और रोली। जी हाँ दर्शकों, चंद चावल के दाने और रोली की मदद से हम किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं। जी हाँ, ये सिंदूर और ये चावल एक व्यक्ति को आपके वश में कर सकता है। आप उन्हें अपना बना सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि ये वीडियो आपको पूर्ण रूप से देखनी है, शुरू से लेकर आखिर तक इस वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आप ये समझ पाएंगे कि विधि क्या है, क्योंकि इस विधि का सही प्रयोग करना और इस मंत्र का सही उच्चारण करना बेहद जरूरी है। तभी आप किसी व्यक्ति को या किसी इंसान को अपने वश में कर पाएंगे। चलिए मैं बताती हूँ कि आपको करना क्या है। अपने दाहिने हाथ पर चावल के कुछ दाने लेने हैं और बाएं हाथ की तर्जनी उंगली से, यदि तर्जनी उंगली नहीं जानते तो अंगूठे से चौथी उंगली के प्रयोग से आपको सिंदूर को चावल के दानों में मिलाना है। और उसके बाद जो मंत्र मैं आपको बता रही हूं इसको इसी तरह से मिलाते वक्त आपको एक मंत्र का उच्चारण करना है। वो मंत्र मैं आपको बताऊंगी। उस मंत्र के उच्चारण करने से वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा, वो व्यक्ति सिर्फ आपका ही होकर रह जाएगा। और इस तरह इसे मिलाते वक्त आपको जिस मंत्र का उच्चारण करना है वो मंत्र है ओम क्लीम कृष्णाय नमः। इस तरह इसको आपको मिलाना है और मंत्र इक्कीस बार आपको इस मंत्र का उच्चारण करना है, ओम क्लीम कृष्णाय नमः। चावल को तर्जनी उंगली से इस तरह मिलाएंगे और उस मंत्र का जाप करेंगे। उसके बाद इस चावल के दाने को आप